हेलो एंड welcome. तो आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Ribs के बारे में। तो चलिए देखते हैं Ribs के बारे में, ठीक है। तो हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि Ribs जो होते हैं कितने पेयर होते हैं, ट्वेल्थ पेयर। सो ट्वेल्व पेयर में फर्स्ट सेवन जो होते हैं True ribs होते हैं, और उसके बाद एट्थ नाइन्थ टेंथ ये हो गया फॉल्स Ribs. तो आपका वन वन आपका one two three four five six seven ये हो गया true ribs. Eight nine ten false, और ये पीछे देख सकते हैं ये एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ ये हो गया फ्लोटिंग Ribs. तो हम समझने की कोशिश करते हैं कि इनको ट्रू फॉल्स और फ्लोटिंग Ribs क्यों कहा जाता है। तो अगर हम आप देखेंगे, आप इस वीडियो को मतलब ये पिक्चर को गौर से, मैं आ, कलर कर रहा हूँ ब्लू कलर से। तो ये जो हो गया आपका क्या होगा, ये कोस्टल कार्टिलेज है, ठीक है। ये क्या है, कोस्टल कार्टिलेज। और ये तो आपको आ, पता है ये क्या है आपका, ये जो क्या है आपका स्टर्नम है, ठीक है। तो ये आपको पता है कि क्या है ये स्टर्नम। तो आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट सेवेंथ Ribs जो है ये स्टर्नम से कोस्टल कार्टिलेज के थ्रू डायरेक्टली कांटेक्ट में है, है ना। तो इसलिए इसको कहा जाता है True ribs. और आप अगर आप एट्थ नाइन्थ और टेंथ Ribs को देखेंगे, तो अगर आप एट्थ नाइन्थ और टेंथ Ribs को देखेंगे तो ये जो है किससे कांटेक्ट में है, ये सेवेंथ Ribs के कोस्टल कार्टिलेज के कांटेक्ट में है। तो किससे कांटेक्ट में है ये, तो ये सेवेंथ Ribs का जो कोस्टल कार्टिलेज है उससे कांटेक्ट में है, उसके थ्रू ये स्टर्नम से कांटेक्ट में रहता है। तो ये एट्थ नाइन्थ टेंथ स्टर्नम से कांटेक्ट में तो है, लेकिन डायरेक्टली नहीं है, ये इनडायरेक्टली है। किसके थ्रू, इसके ऊपर वाले यानी कि सेवेंथ Ribs के कोस्टल कार्टिलेज के थ्रू। इसलिए इसको बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं इसलिए इसको, फॉल्स Ribs, ठीक है। तो इसलिए बोलते हैं फॉल्स। अब बात करते हैं floating ribs. Floating ribs eleventh and twelfth pair जो है उसको बोलते हैं फ्लोटिंग। इसलिए बोलते हैं फ्लोटिंग क्योंकि जो एंटेरियर साइड में है, एंटेरियर साइड में किसी से भी कांटेक्ट में नहीं होता है। तो ये आपका एलेवेंथ, ये आपका ट्वेल्थ। आप देख सकते हैं कि ये ना कि स्टर्नम से कांटेक्ट में है और ना ही ये किसी कार्टिलेज के कांटेक्ट में है, तो इसलिए इसको कहा जाता है फ्लोटिंग Ribs. तो ये समझ में आया। अब Ribs जो हो गए ट्वेल्थ पेयर्स, उसको डिवाइड करते हैं दो कैटेगरी में। एक को बोलते हैं टाइपिकल, दूसरे को बोलते हैं एटाइपिकल। टाइपिकल मतलब कि ये सारे जो Ribs हैं ये देखने में एक तरह के होंगे, एटाइपिकल अलग होंगे, मतलब इसका जो स्ट्रक्चर होगा। तो टाइपिकल में क्या आता है आपका, ए टाइपिकल में आता है ribs number one, ribs number two, ribs number ten, ribs number eleven, ribs number twelve. ये आ गया ए टाइपिकल में। तो बाकी जो Ribs वो आपका three, four, five, six, seven, eight, nine, ये आ गया आपका टाइपिकल में। टाइपिकल मतलब कि ये सारे Ribs आपके स्ट्रक्चर में एक समान होंगे, ठीक है। तो हम बात करते हैं पहले टाइपिकल Ribs के बारे में, ठीक है। तो चलिए, ये जो पिक्चर है आप देख सकते हैं, ये मैंने लिया है, ये किसका है, ये टाइपिकल Ribs का। क्या है ये, टाइपिकल Ribs. तो अगर आप इसको देखेंगे ध्यान से तो ये कर्व्ड स्ट्रक्चर है, देख सकते हैं ये कर्व्ड है ये। तो इसमें क्या है, शाफ्ट प्रेजेंट है with anterior and posterior end, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक एंटीरियर एंड होता है और एक ये पोस्टीरियर एंड होता है, ठीक है। तो पोस्टीरियर एंड जो है वो वर्टिब्रल कॉलम से आर्टिकुलेट करता है। तो ये जो हो गया आपका, क्या हो गया ये पोस्टीरियर एंड। तो कैसे हम पहचानेंगे कि पोस्टीरियर है या एंटीरियर है, तो देख सकते हैं कि कोस्टल कार्टिलेज है, ठीक है। कोस्टल कार्टिलेज मैंने बताया था कि इसके थ्रू किससे कांटेक्ट होता है, ये Ribs में, ठीक है। तो ये Ribs में कांटेक्ट होता है ये कोस्टल कार्टिलेज से। तो ये एंटीरियर एंड हो गया, ये हो गया पीछे की तरफ पोस्टीरियर एंड, ठीक है। तो पोस्टीरियर एंड में क्या-क्या पाया जाता है, तो ये आप देख सकते हैं। पहले ये क्या पाया जाएगा, हेड पाया जाता है पोस्टीरियर एंड में, फिर हेड के बाद आता है आपका नेक, फिर नेक के बाद आता है आपका ट्यूबरकल, उसके बाद आता है क्या, शाफ्ट, ठीक है। तो इसको मतलब कि आप देख सकते हैं इस पिक्चर को जूम करके। तो ये हो गया आपका हेड सामने की तरफ, फिर नेक, फिर आया ट्यूबरकल। अगर हम हेड की बात करेंगे तो यहाँ पे दो आर्टिकुलर फैसेट है, देख सकते हैं, एक ये फैसेट है और एक ये फैसेट है, ठीक है। तो ये दोनों आर्टिकुलर फैसेट जो है ये किससे सेपरेटेड होते हैं, ये क्रेस्ट से, ठीक है। तो हेड में दो आर्टिकुलर फैसेट होते हैं और ये क्रेस्ट से सेपरेटेड होते हैं। फिर आया नेक में, ये नेक होता है शॉर्ट होता है, देख सकते हैं नेक शॉर्ट है और ये फ्लैट है। उसके बाद आता है ट्यूबरकल। ट्यूबरकल जो होता है ये नेक के पोस्टीरियर में पाया जाता है, ठीक है, ट्यूबरकल। तो ट्यूबरकल में क्या है, दो रीजन पाए जाते हैं, एक तो नॉन आर्टिकुलर, आर्टिकुलर सरफेस और दूसरा क्या हो गया ये आर्टिकुलर सरफेस। तो आर्टिकुलर और नॉन आर्टिकुलर सरफेस पाए जाते हैं ट्यूबरकल में। तो ये हो गया। उसके बाद आता है बॉडी, इसको बोलते हैं शाफ्ट, ठीक है, shaft of the ribs. Shaft क्या है, ये थिन है, फ्लैट है, विथ इंटरनल स्ट्रक्चर जो अंदर की तरफ पाया जाता है, एंड एक्सटर्नल सरफेस, ठीक है। तो इसमें सरफेस क्या होता है, शाफ्ट में दो होते हैं, इंटरनल सरफेस अंदर की तरफ और बाहर की तरफ जो होता है उसको क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल सरफेस। तो सुपीरियर मार्जिन जो होते हैं वो स्मूथ एंड राउंडेड होते हैं और इन्फीरियर मार्जिन, तो ये जो हो गया सुपीरियर, तो सुपीरियर क्या होता है, स्मूथ एंड राउंडेड, और जो इन्फीरियर हुआ मार्जिन, ये हुआ इन्फीरियर मार्जिन, ये क्या होता है इन्फीरियर मार्जिन, ये शार्प होते हैं। तो इन्फीरियर होता है शार्प और सुपीरियर मार्जिन क्या होता है इसका स्मूथ। अब बात करेंगे शाफ्ट जो है बेंड करता है, तो बेंड करता है ट्यूबरकल के पीछे, तो यहाँ जो मुड़ जाता है, यहाँ से देख सकते हैं मुड़ जाता है, इसको क्या बोलते हैं, एंगल। तो जिस जगह से मुड़ता है शाफ्ट इसको बोलते हैं एंगल। आप इन्फीरियर साइड में देख सकते हैं कि ये ग्रुप पाया जाता है, उसको बोलते हैं कोस्टल ग्रुप। तो ये हो गया टाइपिकल Ribs के बारे में। अब हम बात करते हैं ए टाइपिकल Ribs. तो ए टाइपिकल Ribs मोस्ट इंपॉर्टेंट है Ribs नंबर वन। तो ये हो गया आपका Ribs वन। तो Ribs वन जो है आपका ये फ्लैट है, आप देख सकते हैं पिक्चर में कैसा देखने में लगता है, ये फ्लैट इन हॉरिजॉन्टल प्लेन। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में ये फ्लैट होता है और ये सुपीरियर और इसका जो इन्फीरियर सरफेस क्या होता है, ये ब्रॉड होता है। तो broad superior and inferior surface ये हो गया। तो इसका जो हेड होता है, ये हेड होगा, ये किससे आर्टिकुलेट करता है, ये टी वन वर्टिब्रा से। तो ये आपको पता है कि जो आपका एंटीरियर साइड हो गया ये Ribs का, और ये क्या हो गया पोस्टीरियर। तो एंटीरियर में तो आर्टिकुलेट करता है ये स्टर्नम से, और पोस्टीरियर में आर्टिकुलेट किससे करता है ये वर्टिब्रे से, ठीक है। तो ये वर्टिब्रे से आर्टिकुलेट करता है ये। तो ये किस वर्टिब्रे से आर्टिकुलेट करेगा आपका रिब नंबर वन, टी वन, मतलब कि थोरेसिक वन वर्टिब्रे से आर्टिकुलेट करेगा। तो यहाँ पे इसमें क्या होता है, एक ही आर्टिकुलर सरफेस होते हैं, ठीक है। मैंने बताया था कि जो टाइपिकल Ribs है उसमें दो होते हैं, टाइपिकल में आर्टिकुलर सरफेस जो होते हैं दो, लेकिन Ribs नंबर वन में कितने होते हैं आर्टिकुलर सरफेस वन, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसका जो सुपीरियर सरफेस है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं सुपीरियर सरफेस में आ, आपको मिलेगा स्केलन ट्यूबरकल, ठीक है। तो ये स्केलन ट्यूबरकल जो है ये सेपरेट करते हैं बॉडी को दो ग्रुप्स में, ठीक है। दो ग्रुप्स जिसको सेपरेट करते हैं तो आपको एक एंटीरियर ग्रुप होता है और दूसरा क्या होता है, पोस्टीरियर ग्रुप, ठीक है। तो एंटीरियर ग्रुप जो हो गया, आप देख सकते हैं दो ग्रुप है। तो एंटीरियर ग्रुप किसके, किसकी वजह से होता है ये, ये होता है सब क्लेवियन वेन की वजह से। आ, वही पोस्टीरियर ग्रुप क्यों होता है ये, सब क्लेवियन आर्टरी की वजह से, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ याद करना है इसमें। तो ये हो गया Ribs वन। अब हम बात करते हैं अगले Ribs के बारे में। तो इसमें देखिए ये, अ, Ribs नंबर टू, ये Ribs नंबर टू हो गया सेकेंड Ribs. ये Ribs वन की तरह ही होते हैं लेकिन ये थोड़ा लंबा होते हैं, लॉन्ग, ठीक है। ये क्या होते हैं, लॉन्ग होते हैं लेकिन Ribs वन की तरह ही होते हैं। आर्टिकुलर सरफेस वन होता है इसमें भी। उसके बाद आपको ये Ribs नंबर जो टेन है, ठीक है, तो Ribs नंबर टेन में भी आर्टिकुलर सरफेस सिंगल होते हैं। फिर ये एलेवेंथ, तो एलेवेंथ Ribs और ट्वेल्थ Ribs में क्या है कि दोनों Ribs आप देख सकते हैं, ट्वेल्थ बहुत ही छोटा है, शॉर्ट Ribs, ठीक है। और ये, ये जो है ये इसका आप देख सकते हैं पॉइंटेड कर्व है, ठीक है। ट्वेल्थ का जो कर्व है कुछ ज़्यादा ही पॉइंटेड है। तो ये और इसका जो आर्टिकुलर सरफेस जो है ये भी इसमें क्या हो जाता है, वन होता है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें, अ, ना कि ट्यूबरकल पाया जाता है और ना ही कोई नेक पाया जाता है, ठीक है। एलेवेंथ और ट्वेल्थ में आप देख सकते हैं, एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में अगर देखेंगे तो नो ट्यूबरकल नो नेक, ना नेक पाया जाता है ना ट्यूबरकल पाया जाता है। ये तो मैंने बताया आपको Ribs के बारे में। तो मैं अगले वीडियो में बताऊंगा स्टर्नम के बारे में। तो फिर हम बताएंगे, अ, different types of joint present between the ribs and the sternum. तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए कमेंट में, और ये चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।